हेलो फ्रेंड्स, Somya's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ कोई रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ। आज आपको मैं अपनी kitchen का टूर करा रही हूँ, जो कि मैंने बहुत टाइम पहले वीडियो बना ली थी लेकिन शेयर नहीं कर पाई थी, तो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैं किराए के घर में रहती हूँ तो क्या है ना, kitchen बदलती रहती है हर दो साल में, तीन साल में, एक साल में। तो जैसी kitchen होती है बस वैसे ही काम चलता रहता है। तो चलिए, जैसी भी है, मेरा काम है kitchen में काम करना, तो मैं आपको अपनी kitchen का टूर कराती हूँ। और आपको कैसी लगती है kitchen और सामान को किस तरीके से लगा सकती हूँ, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर से बताएँ। और आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं, खाने की वीडियोस और किस तरीके की वीडियोस आप देखना चाहते हैं, कमेंट ज़रूर करें। आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है।
आज मैं आपको अपनी kitchen दिखाती हूँ जहाँ पर मैं खाना बनाती हूँ। ये मेरी kitchen है, बहुत छोटी सी, ज़्यादा बड़ी kitchen नहीं है। ये देख सकते हैं, ये गैस है, ये फोर बर्नर वाली है। पहले मैं थ्री बर्नर वाली यूज़ करती थी, फिर वो टूट गई थी, मतलब पीछे का हुक टूट गया था, उसकी वजह से चेंज की थी। और ये ऊपर चाय चीनी के लिए जो भी चीज़ें चाहिए होती हैं वो रखी हुई हैं। चाय है, चीनी है, शुगर फ्री है, इलायची है। और इधर साइड में आरओ लगा हुआ है और ये सिंक है। और इधर पूजा का सामान वगैरह रखती हूँ। और बाहर चौकड़ी है, उसमें बर्तन मजते हैं तो उधर बर्तन रहते हैं सारे मेरे। इधर झूठे बर्तन नहीं रहते, इधर केवल छोटे कप वगैरह जैसे धोने होते हैं वही होता है। और जो नल के नीचे की अलमारी है उसमें इस तरीके से डलिया में मैं सभी सर्फ है, हैंड वॉश वगैरह है, विम बार है, लिक्विड है, वो सब रखती हूँ, क्योंकि किराए का घर है, इसमें बहुत ज़्यादा सीलन आती है, कितना भी सही करा लो। और ये एक अलमारी है, उसमें मैं जो थोड़े बहुत बर्तन होते हैं जो कम यूज़ में आते हैं वो रखती हूँ, क्योंकि इसमें भी थोड़ी सीलन रहती है। और इस ड्रॉर में मैं रखती हूँ सारे टोस्टर वगैरह, हैंड ब्लेंडर वगैरह, जो भी चीज़ मैं यूज़ करती हूँ। तो ये, ये आपने शूटिंग में बहुत बार देखा होगा मुझे यूज़ करते हुए, ये काफ़ी चीज़ें। और ये है दूसरी ड्रॉर जिसमें मैं पैकिंग का सामान रखती हूँ, मतलब टिश्यू पेपर है, फॉइल पेपर वगैरह जो होते हैं सभी चीज़ें रखती हूँ। थोड़ा बेकिंग का सामान वगैरह वो सब, थैली वगैरह, सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से एक ही ड्रॉर में रख देती हूँ, जिससे मुझे ढूंढना नहीं पड़ता है। ये देख सकते हैं आप। अब इसके ऊपर की जो ड्रॉर है उसमें सारे चम्मच, कलछी वगैरह बड़े वाले जो यूज़ में होते हैं ना, कुकिंग में यूज़ में आते हैं, पटेटो मैशर वगैरह, विस्कर, गार्लिक मैशर, वो सब चीज़ें यूज़ में आती हैं। तो मैं इस तरीके से रखती हूँ, क्योंकि मैं रेंट के घर में रहती हूँ, रेंट में फिर चेंज भी करना पड़ता है और बहुत ज़्यादा काम नहीं करा के देते हैं ना, तो फिर इस तरीके से बहुत ठीक करा करके भी यूज़ करना पड़ता है। ये थालियाँ हैं और ये है एक ड्रॉर में मैं सारा ये जो शूटिंग में यूज़ करती हूँ ना, कढ़ाई वगैरह, और ये कढ़ाई है जो कि मैंने सारी लोकल मार्केट से ही ली हैं, सारी शॉप से ही ली है, मैंने कोई भी ऑनलाइन नहीं मंगाई है। और ये सब शूटिंग के लिए यूज़ करती हूँ। मेरे पास शूटिंग के लिए बहुत ही कम सामान है, मतलब नॉन स्टिक तो मेरे पास एक ही दो चीज़ें हैं, मैं नॉन स्टिक बहुत ही कम यूज़ करती हूँ। और ये कुकर भी आपने कई बार देखा होगा। और इस तरीके से ये जो उसके ऊपर ड्रॉर है उसमें मसालदानी रहती है। और जो छोटे वैसे मसाले होते हैं ना अलग अलग तरीके के, वो इस तरीके से डिब्बियों में करके रखती हूँ। ये दूध के कूपन वगैरह हैं और सभी पे ना नाम डाल देती हूँ, जिससे कि पता रहे कि किसमें कौन सा मसाला है। जैसे मेथी है तो मेथी डाल दी, काली मिर्च है तो काली मिर्च डाल दी, इस तरीके से। फिर उसके बगल में एक ड्रॉर है, उसमें मैं ये सब कोको पाउडर, कॉफ़ी और जो पिसी हुई चीनी होती है वो सब चीज़ें रखती हूँ, चाट मसाला रखती हूँ और शुगर फ्री के पाउचेज़ वगैरह है, टूथपिक है, ये सब चीज़ें रखती हूँ इस तरीके से डिब्बे में करके। और ये देखिए इस तरीके से मैं और स्लाइसर रखती हूँ, छोटा वाला स्लाइसर बहुत ही काम आता है मेरे, क्योंकि फटाफट कभी पत्ता गोभी घिसना होता है, कभी कोई चीज़ भी घिसनी होती है, फटाफट इसमें घिस जाती है। और ये जो मैंने कॉफ़ी बनाने के लिए मशीन मंगाई है, विस्कर मंगाया है, वो भी रखा है इसी में, क्योंकि कॉफ़ी ज़्यादातर रोज़ ही बनानी पड़ती है। तो ये देख सकते इस तरीके से मैं सामान को रखती हूँ। आप किस तरीके से सामान को रखते हैं सजेस्ट ज़रूर करें। उसके नीचे जो ड्रॉर है उसमें रखती हूँ कटोरी, प्लेट, चम्मच, चम्मच नहीं रखती, गिलास वगैरह रखती हूँ इसमें। और उसके नीचे जैसे कि बड़े भगोने होते हैं ना और दूध के डिब्बे वगैरह होते हैं वो रखती हूँ। और उसके बगल में है एक अलमारी जिसमें सारे टिफ़िन्स रखे हुए हैं और जो मेरा जो फूड प्रोसेसर है उसका सब सामान रखा हुआ है। उसके जितने भी जार्स वगैरह अलग से आते हैं ना वो सब इस तरीके से पैक करके रखती हूँ। ये देखिए ये है मेरी kitchen. अब आपको मैं स्टोर दिखाती हूँ, स्टोर में मैंने किस तरीके से सामान को रखा हुआ है। ये स्टोर है, इसमें देखिए डलिया में मैंने प्लास्टिक के डिब्बे वगैरह सब रखे हुए हैं, उनको ढक करके रखती हूँ, ऐसे खुला नहीं रखती, कपड़े से ढक देती हूँ जिससे कि मिट्टी वगैरह ना लगे। और सब जो जो सामान होता है ना सब डलियों में करके रखती हूँ। और ये बोटल्स वगैरह हैं तो एल्युमिनियम का जो डिब्बा है उसमें रखती हूँ, जैसे कि जब भी, भी निकालना हो तो वो गंदे ना लगें, फटाफट धोने ना पड़े, साथ ही साथ ही सब यूज़ कर सकूँ। एक छोटी सी ड्रॉर है, इसमें मैं शूटिंग का ही सामान रखती हूँ, जो कि मैं बहुत कम यूज़ कर पाती हूँ, केवल सिंपल तरीके से मैं शूटिंग करती हूँ। ये तीन ड्रॉर, मतलब एक ड्रॉर में तीन ड्रॉर बनी हुई हैं इस तरीके से, तो इसमें इस तरीके से सामान को रख देती हूँ। ये सब दालें हैं, मैं ज़्यादातर प्लास्टिक के डिब्बे यूज़ करती हूँ अचार के लिए, नमक के लिए या कुछ स्पेशल चीज़ों के लिए ही मैं केवल कांच के बर्तन यूज़ करती हूँ, कांच की शीशियाँ यूज़ करती हूँ, क्योंकि ब्रांड रहते हैं ना तो चेंज भी करना पड़ता है और कांच की शीशियाँ बहुत जल्दी टूट जाती हैं, बहुत ज़्यादा नुकसान भी हो जाता है और लगने का भी डर रहता है। तो मैं इस तरीके से सभी मसाले वगैरह भी सब डिब्बों में भर करके इस तरीके से रखती हूँ। और ये प्लास्टिक की जो ढाई लीटर वाली बोतल देख रहे हैं ना आप, कोल्ड ड्रिंक की, इसमें मैंने चावल रखे हुए हैं और इसमें चावल में बिल्कुल भी गंद मतलब मच्छर वगैरह जो कीड़े होते हैं ना, वो नहीं होते हैं। कहते हैं कि कोल्ड ड्रिंक की बोतल में चावल या दाल वगैरह भर के रखो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। वास्तव में बहुत टाइम से भर के रखे हुए हैं, इसमें बिल्कुल भी कीड़े वगैरह नहीं हुए हैं। और जो एक्स्ट्रा जैसे नमक वगैरह है, एक्स्ट्रा सामान जो भी लेके आती हूँ वो मैं इस तरीके से डिब्बे में करके रख देती हूँ, जिससे कि दिखता रहे मुझे मैदा वगैरह सभी चीज़ें, क्योंकि कभी-कभी ज़रूरत पड़ती रहती किसी किसी चीज़ की। और ये देखिए मेरे हाथ के डले हुए अचार हैं, और ये अचार है नींबू का अचार जो मम्मी जी के हाथ का है, मतलब मेरी सासू माँ के हाथ का है। और ये कम से कम नहीं पचास पचपन साल पुराना अचार हो गया है, क्योंकि पैंतीस चौंतीस साल तो मेरी शादी को ही हो गए, उससे भी बहुत पुराना अचार है, बहुत ही टेस्टी है, मतलब हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा है, पेट का दर्द तुरंत ठीक हो जाता है। ये ऊपर में रखे हैं घी तेल वगैरह सभी चीज़ें, और ये नमक के डिब्बे रखे हुए हैं। तो अलग-अलग तरीके के नमक है, काला नमक है, सादा नमक है और साबुत नमक भी है। और ये है चिप्स वगैरह, चाय पत्ती। तो मैं इस तरीके से थोड़ा ऐसे ही बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से नहीं रखती हूँ, बस ऐसे ही रख देती हूँ सामान को कि बस मिलता रहे मुझे सामान, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं कर पाती हूँ। ये देखिए, और ऊपर में स्टोर है ये, तो ऊपर में जो एक्स्ट्रा बर्तन होते हैं ना बड़े वाले, वो रखती हूँ जब कभी-कभी यूज़ होते हैं। और ये जो इडली स्टैंड वगैरह हैं जो मैं थैली में करके रखती हूँ, क्योंकि इडली स्टैंड डेली यूज़ नहीं होता है, जब भी यूज़ होता है फिर हाल हाल धोना पड़ता है, तो मैं थैली में करके रखती हूँ जिससे कि हम इसको फटाफट यूज़ कर सकते हैं, धोना नहीं पड़ता, एकदम साफ़ ही निकलता है। ये देखिए मेरा ये स्टोर है। और इसके अलावा ये मेरी मिक्सी लगी हुई है साइड से एक तरफ, और ये मिक्सी के जो जार होते हैं वो लगे हुए हैं। उसमें जो एक्स्ट्रा जार होते हैं चॉपर वगैरह या ग्रेटर वगैरह वो सब रखा हुआ था जो अलमारी थी। और ये शूटिंग के लिए मैं बॉल्स वगैरह निकालती हूँ अलमारी में से, तो थोड़े बॉल वगैरह इधर रख देती हूँ जब धुलते हैं, क्योंकि किचन में ज़्यादा जगह नहीं है, बहुत खुला खुला ही सामान रखना पड़ता है। अभी कुछ एक दो अलमारी आ गई हैं तो उसकी वजह से कुछ क्रॉकरी मेरी अलमारी में लग जाती है, नहीं तो सब खुली ही पड़ी रहती थी, क्योंकि अलमारियाँ वगैरह किराए के घर में नहीं बनी होती हैं, बस सब खुला ही खुला रहता है। ये देखिए सब कढ़ाई है, तवे हैं, जो भी कुछ है इस तरीके से मैंने लगा करके रखे हुए हैं। बीच में मैंने एक टेबल रख रखी है, उस पर एक डलिया रखी हुई है, जो बर्तन धुल करके आते हैं वो इस तरीके से लग, उल्टे करके रख देती हूँ जिससे कि पानी सूख जाए। और साइड में मेरे ओवन रखे हुए हैं दोनों, माइक्रोवेव भी और ओटीजी भी। और ये अलमारी है, अलमारी में मैंने क्रॉकरी रखी हुई है थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा क्रॉकरी नहीं है मेरे पास में, क्योंकि काफ़ी क्रॉकरी मेरी टूट गई शिफ्टिंग में, दो तीन जगह से शिफ्टिंग की तो। और ये देखिए थोड़ी सी जो छोटी-छोटी कटोरियाँ होती है ना, मैं डलिया में करके रखती हूँ। और ये देखिए ये भी शूटिंग का ही सारा सामान है।
जो कि बस इतनी क्रॉकरी है मेरे पास में, आप देख सकते हैं। और यही सारी आप शूटिंग में भी देखते होंगे, सारी आपने देखी हुई होगी इस तरीके से। उसके एक बगल में एक अलमारी, उसमें जो एक्स्ट्रा बर्तन होते हैं, प्लेटें वगैरह, जब कोई आता है या कुछ भी है तो वो रख देती हूँ। ये बेकिंग का सामान रखा हुआ है, इसमें बड़े बड़े एक्स्ट्रा बर्तन रखे हुए हैं, जैसे कि कैसरोल वगैरह है। तो ये है मेरी kitchen. आपको मेरी kitchen कैसी लगी प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। I hope अच्छी लगी।